हेलो दोस्तों, आज प्रकाश के परावर्तन का दूसरा लेक्चर है, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन क्या होता है ये समझेंगे, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन क्या होता है ये समझेंगे। तो प्रकाश से किसी वस्तु से टकराकर लौटने को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश के किसी वस्तु से टकराकर, अब यहाँ पे हम मान लेते हैं, ठीक है, ये कोई वस्तु है, ये क्या है, वस्तु है कोई। प्रकाश के किरण आया, इससे टकराया और लौट गया, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। तो प्रकाश के किसी वस्तु से टकराकर लौटने को प्रकाश का क्या बोलते हैं, परावर्तन कहते हैं, ठीक है। अच्छी तरह से पॉलिश की हुई चमकीली चम चमकनी सतहों पर पड़ने वाले प्रकाश को अधिकांश भाग उसके द्वारा लौटा दिया जाता है, अर्थात परावर्तित हो जाता है। समतल दर्पण प्रकाश का एक अच्छा परावर्तक है, ठीक है, यानी चिकनी सतह है, ठीक है, चिकनी अगर सतह है, ठीक है, तो अच्छी तरह से पॉलिश की हुई चिकनी सतह पर पड़ने वाला प्रकाश का अधिकांश भाग उसके द्वारा लौटा दिया जाता है। यानी जो है अगर मान लेते हैं चिकनी सतह, ठीक है, प्लेन सतह है, ठीक है, तो प्लेन सतह चिकनी सतह पर क्या होता है, प्रकाश जो आया इस पर जो अधिकांश भाग इस पर टकरा कर लौट जाता है, ठीक है। तो समतल दर्पण प्रकाश का एक अच्छा परावर्तक है, ठीक है, यानी समतल दर्पण जो होता है प्रकाश का एक क्या है, अच्छा परावर्तक है। अब हम आगे देखते हैं, समतल दर्पण चिकने कांच की एक समतल प्लेट से बना होता है। समतल कांच की प्लेट की एक सतह को रंजित कर दिया जाता है, अर्थात उस पर रजत चांदी की एक पतली परत जमा कर दी जाती है। रंजित करने के बाद उस चांदी की प्लेट आ, उस चांदी की पतली परत पर लाल या किसी अन्य गहरे रंग के पेंट कर दी जाती है। पेंट चढ़ाने से चांदी की परत खींचो खरोच आदि से सुरक्षित रहती है, ठीक है। मतलब हम समझते हैं ये कि जो ये ये जो है समतल प्लेट है, ठीक है, इसके पीछे जो है पेंट कर दिया जाता है, ठीक है, चांदी का पहले लेप चढ़ा दिया जाता है, उसके बाद पेंट कर दिया जाता है। ये क्यों किया जाता है, ताकि जो है ये चांदी का जो परत चढ़ाया गया है उस पर खरोच ना आए, इसलिए चढ़ा दिया जाता है, ठीक है। प्रकाश की किरणें का पथ दर्शाने वाले चित्र को किरण आरेख कहा जाता है, ठीक है, यानी प्रकाश की किरणें का पथ दर्शाने वाला चित्र को क्या बोलते हैं, किरण आरेख कहते हैं, ठीक है। किरण आरेख में सुविधा के लिए समतल दर्पण को चित्र एक पॉइंट दो के बी की सतह दर्शाई जाती है, ठीक है। अब यहाँ से हम समझते हैं ये वाला, ये वाला जो है इमेज ये हम समझते हैं, ठीक है। तो प्रकाश के परावर्तन जो होता है ये हम समझेंगे। तो प्रकाश की किरणें किसी समतल पर पड़कर जिन नियमों का पालन करते हुए उस सतह से परावर्तित होती है, ठीक है, उन नियमों को पर परावर्तन के नियम कहते हैं, ठीक है। यानी प्रकाश के किरण किसी सतह पर पड़कर जिन नियमों का पालन करते हुए उस सतह से परावर्तित होती है उन नियमों को क्या बोलते हैं, परावर्तन के नियम कहते हैं, ठीक है। इन नियम को समझने के लिए कुछ पदों की व्याख्या आवश्यक है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग समझते हैं, एक इमेज लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार से एक समतल दर्पण बनाते हैं, ये जो है आपतित किरण बनाते हैं, ठीक है, और ऐसा बनाते हैं परावर्तित किरण, और यहाँ पे आपतन बिंदु पर लंब डालेंगे, इसको जो है थोड़ा सा पेंट कर देते हैं, ठीक है। इस प्रकार से जो है इसे पेंट कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आगे समझते हैं आपतित किरण क्या होता है। तो ये जो प्रकाश के किरण आ रहा है, ठीक है, ये जो प्रकाश की किरण आ रहा है, ठीक है, इसी को आपतित किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आपतित किरण। और ये टकरा कर, ठीक है, ये जो है दर्पण पर टकराकर लौटती है, इसे क्या बोलते हैं, परावर्तित किरण। ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, ये क्या है, परावर्तित किरण है, ये आपतित किरण, ठीक है। और ये जो है क्या, अभिलंब है, ठीक है, ये क्या है, अभिलंब, एक अभिलंब खींचते हैं, ये क्या है, अभिलंब, ठीक है। ये जो है एक समतल दर्पण है जिसके पीछे क्या किया गया है, पेंट किया गया, पॉलिश किया गया, ठीक है। तो आपतित किरण क्या होता है, आने वाला प्रकाश के किरण को आपतित प्रकाश के किरण, ठीक है, टकरा कर लौटने वाला प्रकाश के किरण को परावर्तित किरण, ठीक है, जिस बिंदु पर टकराया उसे आपतन बिंदु कहते हैं, ठीक है। अभिलंब क्या होता है, तो आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच में जो लंब डाला जाता है, ठीक है, उसी को अभिलंब बोला जाता है। आपतन कोण क्या होता है, आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो कोण बनता है उसे बोलते हैं क्या, आपतन कोण बोलते हैं, ठीक है। और जो है परावर्तित को, परावर्तित किरण और आपतन, परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच जो कोण बनता है उसे बोलते हैं परावर्तित कोण बोलते हैं, ठीक है। तो परावर्तन कोण क्या होता है, परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच का कोण परावर्तन कोण कहलाता है, ठीक है। चलिए तो आगे देखते हैं। तो परावर्तित किरण आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब से जो कोण बनता है उसे परावर्तन कोण कहते हैं, ये तो पता ही है, ठीक है। अब नियम क्या होता है, आपतित किरण परावर्तित किरण, ठीक है, प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम है। प्रकाश के परावर्तन के क्या गो नियम होता है, दो गो। प्रकाश के परावर्तन के कितना नियम होता है, दो नियम होता है, ठीक है। प्रकाश के परावर्तन का कितना नियम होता है, दो नियम होता है। कौन कौन होता है, तो आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, तीनों एक ही समतल में होता है। अब यहाँ से देखिए, ये क्या है, आपतित किरण, ये क्या है, परावर्तित किरण, ये क्या है, अभिलंब है, ठीक है। तो आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु इस पर डाला गया अभिलंब क्या होता है, तीनों एक ही समतल में होता है। ये क्या है, प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम, ठीक है। दूसरा क्या है, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, यानी ये जो कोण है आई, ये बराबर होता है किसके, ये आर के, ठीक है। आपतन कोण आई बराबर होता है परावर्तन कोण आर के, ठीक है। तो प्रकाश के परावर्तन का ये दूसरा नियम है। समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली किरण का परावर्तन कैसे होता है ये हम समझेंगे, ठीक है। समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली किरण का परावर्तन कैसे होता है ये समझेंगे। तो प्रकाश की सतह, प्रकाश की एक किरण एनपी समतल दर्पण ए बी पर लंबवत आपतित हो रही है। अब यहाँ से ए बी क्या है, समतल दर्पण है, ठीक है। एनपी क्या है, एक क्या है, ये है लंबवत प्रकाश की किरण, ठीक है। क्योंकि आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण के, ठीक है, इसलिए आपतन कोण जो है, आपतन कोण जो है जीरो है, परावर्तन कोण भी क्या है, जीरो है, ठीक है। अर्थात परावर्तित किरण अभिलंब एनपी से जीरो डिग्री कोण पर बनती हुई निकलती है, अतः समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली किरण परावर्तन के बाद उसी पद से लौट जाता है जिससे आया है, ठीक है। यानी जिस पद से आया है उसी पद से क्या होता है, लौट जाता है, ठीक है। प्रकाश के किरण, आपतित प्रकाश के किरण अगर लंबवत आ रही है तो दर्पण से परावर्तन के बाद उसी पद से उठकर लौट जाती है, क्योंकि जीरो डिग्री एंगल पर आ रही है तो जाएगी कहाँ, जीरो डिग्री एंगल पर, ठीक है, जीरो डिग्री कोण पर, ठीक है। तो समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली किरण का परावर्तन किस प्रकार होता है, तो समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाला किरण का परावर्तन उसी पद से फिर से लौट हो जाता है, लौट जाता है, परावर्तन के बाद फिर उसी पद से लौट जाता है, ठीक है। अब प्रतिबिंब समझते हैं क्या होता है, ठीक है। प्रतिबिंब समझते हैं क्या होता है। जब किसी दर्पण के सामने कोई वस्तु रखी जाती है तब उसका प्रतिबिंब दिखाई पड़ता है, ठीक है। यानी जब किसी वस्तु को हम दर्पण के सामने रखते हैं, ठीक है, या दर्पण के सामने आप जाइएगा तो क्या होगा, प्रतिबिंब बनेगा ना, ठीक है। तो जब किसी दर्पण के सामने कोई वस्तु रखी जाती है तब उसका प्रतिबिंब दिखाई पड़ता है। वस्तु के विभिन्न बिंदुओं से प्रकाश की किरणें दर्पण पर पड़ती है और परावर्तन के नियमों का पालन करते हुए परावर्तित होती है। ये परावर्तित किरणें या तो किसी बिंदु पर मिलती है या फिर किसी बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है, ठीक है। तो किसी बिंदु से आ किसी बिंदु से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का क्या बोलते हैं, प्रतिबिंब बोलते हैं, ठीक है। किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का क्या बोलते हैं, प्रतिबिंब बोलते हैं। प्रतिबिंब जो होता है कितने प्रकार के होता है, दो प्रकार के होता है। प्रतिबिंब कितना प्रकार के होता है, दो प्रकार के होता है, ठीक है। प्रतिबिंब कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है। कौन कौन होता है, तो एक वास्तविक प्रतिबिंब, दूसरा आभासी प्रतिबिंब। पहला क्या होता है, वास्तविक प्रतिबिंब, दूसरा आभासी प्रतिबिंब, ठीक है। तो प्रतिबिंब क्या होता है सबसे पहले ये जाने कि नहीं क्या होता है, तो किसी बिंदु स्रोत, किसी बिंदु स्रोत से आ रहे प्रकाश के किरण दर्पण से परावर्तन के बाद, यानी कोई भी बिंदु स्रोत है वहां से प्रकाश की किरण आ रहा है, ठीक है, तो दर्पण से परावर्तन के बाद, ठीक है, जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। प्रतिबिंब कितने प्रकार के होता है? तो दो प्रकार के होता है। प्रतिबिंब कितने प्रकार के होता है? दो प्रकार के होता है। कौन कौन? वास्तविक प्रतिबिंब और दूसरा आभासी प्रतिबिंब, ठीक है। वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है ये समझते हैं। तो किसी बिंदु स्रोत से आते प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती है उसे उस बिंदु स्रोत का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं, ठीक है। तो वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है? तो किसी बिंदु स्रोत से आ रहे प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती है उसे उस बिंदु स्रोत का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। अतः वास्तविक प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किए जा सकते हैं। वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है, ठीक है। वस्तु की अपेक्षा हमेशा कैसा बनता है? तो उल्टा बनता है, ठीक है। तो वास्तविक प्रतिबिंब बनता कहाँ पे है तो हम देख लेते हैं। अब ये जो है ये कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण है। अवतल दर्पण में ज्यादातर जो है प्रतिबिंब वास्तविक बनता है। अब मान लेते हैं ये दर्पण पर है, ठीक है, और वस्तु जो है यहाँ पे रखा गया है, फोकस यहाँ वक्रता केंद्र, ठीक है, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच रखा गया, तो प्रकाश की किरण एक ऐसा आएगा, ठीक है, और कहाँ से होकर गुजरेगा? तो दर्पण से परावर्तन के बाद फोकस से होकर गुजरेगा, ठीक है। एक जो है कहाँ से प्रकाश वक्रता केंद्र से होकर जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कट किया, कहाँ कट किया? यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या है? वास्तविक प्रतिबिंब है, ठीक है। वास्तव की अपेक्षा क्या है? उल्टा है, ठीक है। वास्तव की अपेक्षा क्या है? उल्टा। ये क्या है? वास्तविक। तो अवतल, अवतल दर्पण में कौन सा प्रतिबिंब बनता है? वास्तविक प्रतिबिंब। ये देखिए वास्तव में मिलता है ना, ये किरण वास्तव में मिल रहा है, आता हुआ थोड़ी प्रतीत होता है। ये जो किरण है दर्पण से परावर्तन के बाद जो है वास्तव में मिल रहा है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? वास्तविक प्रतिबिंब, ठीक है। ये वस्तु है, ठीक है, तो इससे आ रहा है प्रकाश के किरण, तो किसी बिंदु स्रोत से आ रहा है प्रकाश के किरण दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलता है उसे वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं, ठीक है। अब आभासी प्रतिबिंब क्या होता है ये समझते हैं। तो किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें परावर्तन के बाद जिस बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का आभासी प्रतिबिंब कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम बना लेते हैं, समतल दर्पण ही बना लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार से प्रकाश की किरण आया, ठीक है, दर्पण से टकराया और फिर लौट गया, ये अभिलंब बना लिया, ठीक है। ये जो है वस्तु है, तो इसका जो है प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इसको आगे हम बढ़ाते हैं और ये वाला जो है परावर्तित किरण इसको आगे बढ़ाते हैं तो यहाँ बनता है। ये वास्तव में है नहीं, आते हुए हमें पर, यहाँ जो मानव होगा, यहाँ जो होगा मानव, उसे क्या दिखेगा कि प्रकाश की किरण यहाँ से आ रहा है, लेकिन वास्तव में तो यहाँ से टकरा कर यहाँ लौट गया ना। लेकिन यहाँ जो आदमी होगा, मानव होगा, मनुष्य होगा, उससे जो क्या दिखेगा कि यहाँ से प्रकाश आ रहा है, इसलिए इसे क्या बोलेंगे, आभास होता है कि इसे यहाँ से प्रकाश आ रहा है, लेकिन वास्तव में तो यहाँ से आ रहा है, ठीक है। इसलिए इसे क्या बोलते हैं, आभासी प्रतिबिंब या काल्पनिक प्रतिबिंब कहते हैं, ठीक है। आभासी प्रतिबिंब को ही क्या बोला जाता है, काल्पनिक प्रतिबिंब, ठीक है। आभासी प्रतिबिंब को ही क्या बोला जाता है, काल्पनिक प्रतिबिंब बोला जाता है, ठीक है। वास्तविक प्रतिबिंब को ही क्या बोला जाता है, काल्पनिक प्रतिबिंब बोला जाता है, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना, समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना, ठीक है। वो एक बिंदु स्रोत है, ठीक है। यहाँ देखिए वो क्या है, एक बिंदु स्रोत है जिससे प्रकाश की किरण आ रहा है, ठीक है। वैसे तो ओ से प्रकाश की किरणें एम एन से एम एन के सामने रखा गया है, वैसे तो ओ से प्रकाश की किरणें सभी दिशाओं में निकलती है, ठीक है, यानी ओ से सभी दिशा में प्रकाश की किरणें निकलती है, ठीक है। परंतु चित्र में केवल दो किरण का पथ दर्शाया गया है, ठीक है, यानी वास्तव में यहाँ से तो बहुत सारा किरण निकलता है, लेकिन वास्तव में जो है दो ही किरण को हम यहाँ, मतलब जो है वास्तव में बहुत सारा किरण निकलता है, लेकिन हम दो ही का किरण ले रहे हैं, ठीक है, एक ये वाला ले रहे हैं और एक ये वाला ले रहे हैं, ठीक है। परंतु चित्र में केवल दो किरण का पथ दर्शाया गया है, इनमें एक ओ एम, यानी इनमें ओ एम एक किरण है, ठीक है, पर अभिलंब के रूप में आपतित हो रही है, अतः वह उसी पथ पर एम ओ में वापस लौट जाती है, ठीक है। दूसरे दूसरे तिरछी किरण ओ ए, ओ ए जो है तिरछी किरण है, ठीक है, दर्पण से परावर्तित होकर ए बी दिशा में चलती है, ठीक है, दर्पण से परावर्तित होकर ए बी दिशा में चलती है। ये किरणें ओ एम तथा ए बी दर्पण के पीछे किसी बिंदु आई, ठीक है, ओ एम और ए बी के पीछे, दर्पण के पीछे किसी बिंदु आई है, ठीक है, यहाँ पे से आ रही है, ठीक है, यानी जो है दर्पण के पीछे किसी बिंदु आई से आ रही है। यह बिंदु आई बिंदु स्रोत ओ का आभासी प्रतिबिंब है, यानी यहाँ जो है, ठीक है, ओ का आभासी प्रतिबिंब है, ठीक है, एम ओ और एम आई की दूरी मापने पर जो है हम पाते हैं कि क्या हम पाते हैं कि दर्पण के पीछे की दूरी बराबर होता है दर्पण के आगे के दूरी, ठीक है, दर्पण का पीछे के दूरी जो होता है वो बराबर होता है कि इसके दर्पण के आगे के दूरी, ठीक है, दर्पण के पीछे का दूरी जो होता है वो बराबर किसके होता है, दर्पण के आगे के दूरी के, ठीक है, दर्पण के पीछे की दूरी बराबर होता है दर्पण के आगे के दूरी, यानी संक्षिप्त में हम कह सकते हैं समतल दर्पण में वस्तु की दूरी जो होता है बराबर होता है प्रतिबिंब के दूरी के, ठीक है, वस्तु के दूरी बराबर किसके होता है, प्रतिबिंब के दूरी, दर्पण के दूरी वाले वस्तु की दूरी बराबर होता है किसके, प्रतिबिंब के दूरी के, ठीक है।
अर्थात कोई वस्तु समतल दर्पण से जितना आगे होती है उसका प्रतिबिंब दर्पण के उतना ही पीछे बनता है, ठीक है। यानी कोई वस्तु समतल दर्पण के सामने जितना आगे होगा उतना ही पीछे उसका प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। पार्श्व प्रतिबिंब, पार्श्व परिवर्तन क्या होता है से समझते हैं, ठीक है। पार्श्व परिवर्तन जो होता है वो क्या होता है, हम जब हम जब हम जब हम अपने ही प्रतिबिंब को दर्पण में देखते हैं, ठीक है, यानी जब हम अपने ही प्रतिबिंब, अपने ही इमेज को, अपने ही फोटो को, अपने ही चेहरा को जब हम प्रतिबिंब में देखते हैं तो क्या होता है, पाते हैं कि वह हम आ, पाते हैं कि वह हर तरह से हमारे ही समान है, यानी वो हर तरह से लंबाई चौड़ाई सब में हमारे ही तरह होता है, परंतु ध्यान से देखने पर एक अंतर का पता चलता है। यदि हम अपना दाहिने हाथ उठाते हैं तो लगता है कि प्रतिबिंब का बायां हाथ उठ रहा है। दूसरे शब्दों में वस्तु का दाहिना भाग दर्पण, समतल दर्पण में प्रतिबिंब का बायां भाग तथा वस्तु का बायां भाग प्रतिबिंब का दाहिना भाग दिखाई पड़ता है, ठीक है। इसी को क्या बोला बोला जाता है, पार्श्व परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। इसी को क्या बोलते हैं, पार्श्व परिवर्तन। यानी यहाँ देखिए ये आर जो है इस प्रकार से है, ठीक है। ये इसमें देख रहे हैं तो ये वाला जो है पलट गया, ठीक है, पलट गया, सीधा सा बात है। अगर ये मान लेते हैं कि ये आपका दाहिना हाथ है, ये दाहिना हाथ है, और सपोज that किसी ये मानव है, ये दाहिना हाथ है, ठीक है, ये बायां हाथ है। तो आप अगर इमेज में देखते हैं यहाँ समतल दर्पण है, इसमें देखेंगे तो ये वाला जो हो जाएगा बायां दिखेगा और ये जो है दाहिना दिखेगा, ठीक है। अगर ये दाहिना है तो ये बायां दिखेगा, ये बायां है तो ये दाहिना दिखेगा, ठीक है। अगर ये दाहिना है तो बायां दिखेगा, अगर ये बायां है तो दाहिना दिखेगा, ठीक है। चलिए तो आगे हम लोग समझते हैं समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषता, ठीक है। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषता क्या है ये हम लोग समझेंगे। समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की निम्नलिखित विशेषताएं देखने को मिलता है, ठीक है। क्या क्या है समतल दर्पण की विशेषता? दर्पण प्रतिबिंब के प्रतिबिंब जो है दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है। प्रतिबिंब जो होता है कहाँ बनता है? दर्पण के पीछे। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। प्रतिबिंब कहाँ बनता है? दर्पण के पीछे। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के क्या होता है? बराबर होता है। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के क्या होता है? बराबर होता है, ठीक है। समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब की विशेषता क्या है? प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है, ठीक है। तीसरा विशेषता क्या है? प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधा बनता है। प्रतिबिंब जो है वस्तु की अपेक्षा कैसा बनता है? सीधा। प्रतिबिंब जो होता है पार्श्व रूप से कैसा होता है? उल्टा होता है। पार्श्व रूप से कैसा होता है? उल्टा। प्रतिबिंब पार्श्व रूप से कैसा होता है? उल्टा होता है। प्रतिबिंब आभासी होता है। प्रतिबिंब कैसा होता है? आभासी होता है, यानी हमें वास्तव में जो है वो अलग होता है लेकिन हमें दिखता है। हाँ, अतः हम इसे पर्दा पर प्राप्त नहीं कर सकते क्योंकि आभासी प्रतिबिंब है, इसीलिए इसे हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, ठीक है। प्रतिबिंब दर्पण के उतना ही पीछे बनता है जितना वस्तु दर्पण के आगे होता है, ठीक है। यानी प्रतिबिंब दर्पण के उतना ही पीछे बनता है जितना वस्तु जो है दर्पण से आगे होता है, ठीक है।